आज हम बनाएंगे बच्चों का मनपसंद नाश्ता, वो भी गेहूं के आटे से। ये नाश्ता बच्चों को इतना पसंद आता है कि उन्हें देना भी नहीं पड़ता, वो खुद से ही मांग मांग के खाते हैं। और गेहूं के आटे से बनाएंगे तो ये हेल्दी भी होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप गेहूं का आटा और दो चम्मच सूजी। अब हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है तो उसके लिए हम लेंगे आधा कप चीनी। जितना हमें आटा लेना है उसके आधा चीनी लेना है। कोई आप एक कप या एक कटोरी सेट कर लीजिए, उसी से सारी चीज़ों की मेजरिंग कीजिएगा। थोड़े से इसमें हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से काजू को ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के डाल दिया है और थोड़े से मैं यहाँ पे डाल रही हूँ बादाम, इसको भी थोड़ा सा मतलब चाकू से काट लिया है। आप चाहें तो अपनी मनपसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या बिना ड्राई फ्रूट्स के भी इसको बना सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें एक इलायची को ऐसे थोड़ा सा क्रश करके, इससे इलायची वाला बढ़िया फ्लेवर आता है। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक कप ही दूध लिया है, एक कप आटा लिया है तो एक कप दूध लिया है उसके लिए। अब इसको हम थोड़ा-थोड़ा डाल के और अच्छे से मिक्स करेंगे। आप दूध की जगह पे यहाँ पे पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप दूध से गूँथे या पानी से, उससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ना है। और इसको हम थोड़ा-थोड़ा डाल के ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एकदम लम्प्स फ्री इसको बनाएंगे, मतलब कोई भी गुठलियाँ ना रह जाए। तो पहले स्टार्टिंग में इसको फेंटेंगे तो चम्मच थोड़ा हार्ड चलेगा, पर जैसे जैसे फेंटते जाएंगे ये बहुत ही अच्छा मतलब हल्का सा चलने लग जाएगा, एकदम स्मूथ पेस्ट बन जाएगा। इसे हम गेहूं के आटे और सूजी से बना रहे हैं तो ये बच्चों के लिए हेल्दी भी होता है। आप चाहें तो इसे मैं, मतलब आधा मैदा और आधा गेहूं का आटा मिक्स करके भी बना सकते हैं, उससे भी ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। और इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स डाला है ना, तो इस तरीके से बच्चों को इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल के भी खिला सकते हैं, क्योंकि बच्चे जल्दी ड्राई फ्रूट्स खाना पसंद नहीं करते हैं, तो हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिए हैं। अब इसको ढक के हम पाँच मिनट के लिए रख देते हैं रेस्ट पे। अब पाँच मिनट हो चुके हैं तो अब हम इस बैटर को चेक कर लेते हैं। और ये देखिए एक बार से इसको चला देंगे फिर से और ये बढ़िया से सेट हो गया है। अब इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं रह गई हैं। ये देखिए बैटर जो है ना इस तरीके का होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा पतला ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा। जब हम चम्मच से गिरा रहे हैं तो इस तरीके से गाढ़ा गाढ़ा गिरना चाहिए। तो अब ये बैटर रेडी है और चलिए अब चलते हैं हम इसको बनाने के प्रोसेस में।
अब गैस पर एक फ्राई पैन या तवा रखकर गरम कर लेंगे और उसमें एक चम्मच घी डाल के और इसको इस तरीके से चारों तरफ फैला देंगे फ्राई पैन में। या आप इसकी जगह पे बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बटर का टेस्ट बच्चों को बहुत पसंद आता है।
अब हमने जो आटे और सूजी का बैटर तैयार कर रखा था उसको एक बड़े चमचे से भर के इसमें डालेंगे। अगर आप छोटे चम्मच से डाल रहे हैं तो दो तीन चम्मच भर के डाल दें। और इसको ज़्यादा शेप देने की ज़रूरत नहीं होती है। ये जो केक pancake है ये अपने आप ही शेप ले लेता है पैन में डालते ही। तो ये देखिए अपने आप ही ये गोल गोल हो जाता है। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम करके इसको दो मिनट के लिए सेकने देंगे। अब इसको सेकते हुए दो मिनट हो गए हैं तो अब हम इसको पलट देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से एक चपटे वाला पलटा लीजिएगा, उस पर उठा के बहुत ही आसानी से पलट जाता है, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अब इसको पलटने के बाद से दूसरी साइड से भी हम दो मिनट के लिए सेक लेंगे। अब दो मिनट हो गया है तो ये दूसरी तरफ से भी सिक गया है तो इसको पलट लेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा एकदम प्यारा सा कलर आया है इसमें। तो ये बहुत ही अच्छे से सिक गया है। अब निकाल लेंगे हम इसको पैन से बाहर। अब हम इन सारे pancakes को एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। और ये देखिए ये बहुत ही झटपट से बन के तैयार हो जाता है और ये बहुत ही टेस्टी भी बनता है, बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। इसके ऊपर से हम थोड़ा सा डाल देंगे हनी। हनी डालने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो इस तरीके से हम इसको बच्चों को सर्व करेंगे तो बच्चे बहुत ही पसंद से खाते हैं। अगर आप टिफ़िन में दे रहे हैं तो ऊपर से हनी ना डालें, वरना हनी डाल के बहुत चिपचिप हो जाएगा। मतलब घर पे दे रहे हैं खाने को तो इसके ऊपर से प्लेट में हनी डाल के दें तो ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। एक बार से आप इस pancake की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके आप भी मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनिए। जल्दी ही मिलते हैं ऐसी नई मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।